हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Pratima's unique diary में। दोस्तों, शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी को समर्पित होता है और माँ लक्ष्मी धन की देवी हैं, जिन पर भी इनकी कृपा होती है उनको कब जीवन में कभी भी धन और वैभव की कमी नहीं होती है। शुक्रवार का दिन शुक्र ग्रह शुक्रदेव से संबंधित भी माना जाता है। शुक्रदेव को सुख, सौंदर्य और रोमांस का कारक माना जाता है। शुक्रवार के दिन पूरी श्रद्धा और समर्पण के साथ कुछ खास उपाय करने से जीवन में हमेशा बरकत रहती है। शुक्रदेव की कृपा से भी जीवन में किसी तरह की कमी नहीं होती है। आइए देखते हैं इन खास उपायों को। माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए शुक्रवार को स्नान के बाद लाल रंग के स्वच्छ वस्त्र धारण करें। मां लक्ष्मी को पूरे दिन मन ही मन स्मरण करें। एक इलायची और लौंग कपूर को बाती के साथ जलाएं और देवी माता लक्ष्मी माता की आरती उतारें। इस आरती को हर जगह हर कमरे में दिखाएं। इससे घर की नकारात्मकता दूर होती है और माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। दोस्तों, माता लक्ष्मी को लाल गुलाब बेहद प्रिय है। इससे महालक्ष्मी की पूजा करें और देवी लक्ष्मी को खीर में शहद मिलाकर अर्पित करें और उसका भोग लगाएं। फिर प्रसाद के रूप में पूरे परिवार में बांट दें। माता की प्रसन्नता के लिए पान अर्पित करें। अगर आप पान खाते हैं तो उसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। ऐसा करने से आपके घर के सुख सौहार्द में वृद्धि होगी और मन सदैव प्रसन्न बना रहेगा। शुक्रवार को इस विशेष विधि से माँ की पूजा करें। तीसरा उपाय है आपका स्वास्तिक से। लकड़ी के एक पाटे पर सिंदूर से एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। इसके ऊपर गोमती चक्र रखें। फिर श्री यंत्र को स्थापित करके इसकी पूजा करें। पूजा के बाद गोमती चक्र को अपने पर्स में रख लें या फिर तिजोरी अलमारी में अपने धन, जहां आप धन रखते हैं उसके साथ में रख दें। हर शुक्रवार इसी तरह से पूजा करें। इसके कुछ हफ्तों में आपके में आपके धन की बढ़त शुरू हो जाएगी और आपको करियर में सफलता प्राप्त होने लगेगी। ये स्वास्तिक का बहुत आसान सा उपाय है। इसके अतिरिक्त शुक्रवार को कन्याओं को भोजन करवाने और यथासंभव दान देने से लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। सुबह स्नान के बाद ओम श्री श्रीये नमः मंत्र का ग्यारह बार जप करें और शाम को लाल बत्ती दीपक जलाकर इस मंत्र का हर शुक्रवार जप करें। कम से कम इक्कीस शुक्रवार ऐसा करके किसी भी कन्या को मीठा भोजन कराएं और बताशे और फल दान दें। धन इसमें दान देने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सीधे बताशे और मीठा भोजन करा के उनको फल दान देना है। दोस्तों, ऐसा माना जाता है जिस घर में मुख्य द्वार एकदम साफ सुथरा रहता है, माँ लक्ष्मी उस घर की तरफ आकर्षित होती हैं। तो शुक्रवार को सुबह घर के मुख्य द्वार की सफाई करें, जल का छिड़काव करें, दरवाजे पर शुभ लाभ और स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। खान पान में खट्टा और लहसुन प्याज से शुक्रवार के दिन परहेज करें और सात्विक भोजन करने हर शुक्रवार को यह उपाय करें, ये जरूर आपके लिए लाभप्रद होगा। इन उपायों के अलावा और भी कुछ उपाय हैं जो शुक्रवार के दिन आप कर सकते हैं।
इस दिन सुबह के समय गौ माता को ताजी रोटी खिलाने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं, अपनी कृपा बनाए रखती हैं। धन की तंगी को खत्म करने के लिए महालक्ष्मी का ध्यान करके इच्छा अनुसार देसी खंड और श्री सूक्त का पाठ करें। इसके बाद चढ़ी हुई देसी खंड किसी सुहागन ब्राह्मणी को दान दे दें। अगर आपको आर्थिक मंदी का सामना कर पड़ रहा है तो बारह कौड़ी जलाकर उसकी राख बना लें और उस राख को हरे कपड़े में बांधकर जल में प्रवाहित कर दें। हर शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी की प्रतिमा के सामने 11 दिनों तक अखंड ज्योति प्रज्वलित करें। ग्यारहवें दिन माता के नाम पर 11 कन्याओं को भोजन कराना चाहिए। इससे धन की कमी नहीं होती है और बरकत शुरू हो जाती है, धन की आवक शुरू हो जाती है कुछ ही दिनों में। हर शुक्रवार को दक्षिणावर्ती शंख में जल भरकर भगवान विष्णु का अभिषेक करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और धन संबंधी समस्या दूर होती है। शुक्रवार को माता लक्ष्मी को लाल बिंदी, सिंदूर, लाल चुनरी और लाल चूड़ियां अर्पित करने से धन संबंधी परेशानियों से छुटकारा मिलता है। हर शुक्रवार को कमल गट्टे की माला से मां लक्ष्मी का जप करें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी की कृपा बरसेगी और धन की प्राप्ति होती है। माता लक्ष्मी और शुक्र ग्रह कृपा प्राप्त करने के लिए शुक्रवार का व्रत रखना बेहद कारगर उपाय है। इस दिन शुक्रदेव का खास मंत्र ओम शुम शुक्राय नमः का 108 बार जप करना चाहिए। इससे घर में सुख समृद्धि बढ़ती है। माता लक्ष्मी और शुक्रदेव कभी भी गंदगी में वास नहीं करते, इसलिए इनकी कृपा चाहते हैं तो वातावरण शुद्ध रखें, घर में साफ सफाई पर विशेष ध्यान दें। शुक्रवार का दिन सफेद रंग से संबंधित होता है। इस दिन सफेद रंग का अधिकाधिक प्रयोग करें। व्रत रखने के साथ ही इस दिन शुक्र ग्रह से संबंधित चीज़ों का दान करना भी शुभ रहता है। शुक्रवार के दिन सफ़ेद रंग की चीज़ों का दान जैसे चावल, दूध, दही, आटा और मिश्री दान में दे सकते हैं। इसके अलावा शुक्रवार के दिन चींटियों और गाय को आटा खिलाने से शुक्रदेव की कृपा प्राप्त होती है। भगवान विष्णु के बिना माँ लक्ष्मी की पूजा अधूरी मानी जाती है, इसलिए शुक्रवार के दिन भगवान विष्णु और माँ लता लक्ष्मी का साथ साथ पूजन करना चाहिए। इससे धन धान्य, वैभव और सम्मान की प्राप्ति होती है। इसके दिन शुक्रवार को कुछ काम आपको बिल्कुल नहीं करने चाहिए। महिलाओं को लक्ष्मी स्वरूप माना गया है। भूल कर भी किसी महिला व कन्या का अनादर करने से बचें। किन्नरों का अपमान ना करें। जहां महिलाओं का सम्मान नहीं, वहां मां लक्ष्मी का वास नहीं होता है। इस बात का विशेष ध्यान रखें। शुक्रवार के दिन भूल कर भी किसी से ना धन लें ना उधार दें। ऐसा करने से धन बनने में दिक्कत होती है। कहा जाता है शुक्रवार को किसी को भी चीनी नहीं देना चाहिए। ऐसा करने से शुक्र ग्रह कुंडली में कमजोर पड़ जाते हैं, जिससे सुख सुविधाओं की कमी हो सकती है, आर्थिक तंगी के शिकार हो सकते हैं और इसके साथ साथ बीमारियां भी आने लगती हैं। इस बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है। तो दोस्तों, शुक्रवार को ये उपाय करने से माता लक्ष्मी आप पर धन बरसाएंगी। कोई भी इतने उपायों में आप कोई भी पांच उपाय आजमा सकते हैं जो आपको सरल लगे। आप पर कृपा माता लक्ष्मी की ज़रूर होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय माँ लक्ष्मी।